Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो गाइस एक बार फिर से आप सभी का बहुत दिनों बाद हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। जैसा कि मैं आप सभी को बता दूं कि हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो 1.04 के हो चुके हैं, जो कि आप सभी की मेहनत के कारण ही ये चीज़ संभव हो पाया है। दूसरी बात मैं आप सभी को बता दूं कि जो हमारी वीडियो नहीं आ रही थी, इसके रिगार्डिंग मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि क्या रीजंस थे जिसके कारण हम videos अपलोड नहीं कर पा रहे थे। दरअसल जो हमारा लैपटॉप था उसमें प्रॉब्लम आ गई है, जिस कारण जो हमारी फ्रिक्वेंसी थी वो क्या हो गई, बिल्कुल ही लो हो गई है और videos हमारी नहीं आ पा रही है। आज की वीडियो जो है मैं मोबाइल पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो मैं भी आपको अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो then guys आ जाते हैं हम टॉपिक पे। तो जैसा कि आपका जो फर्स्ट ऑफ ऑल पहला एग्ज़ाम जो है हमारे फर्स्ट ईयर के जो भी स्टूडेंट हैं उनका B B Y C T one three one यानी biodiversity microbes algae fungi and archaeogonids का पहला एग्ज़ाम है, वो भी जून एक को है ना, एक जून को है। तो then guys उसी के रिगार्डिंग जो हमारा जो सिलेबस वगैरह था वो काफ़ी ज़्यादा पीछे रह गया, जिसको अब तो हम जाके क्या है कवर अप नहीं कर पाएंगे। तो then मैंने कुछ जो टॉपिक्स हैं, कुछ वैसे कोई ये क्या कहते हैं टॉपिक्स जो कि मोस्ट मतलब आते ही आते हैं ज़्यादातर वो एग्ज़ाम्स में। दरअसल मैंने क्या करा है कि बहुत सारे जो क्वेश्चन पेपर हैं और असाइनमेंट्स हैं उन सभी को एनालिसिस कर कर जस्ट मैंने उनमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको मैंने अलग कर लिया है। देखिए गाइस, मैं आप सभी को बता दूं कि इस वीडियो को पहले ही आपको बता दे रहा हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। क्यों? क्योंकि जो इसमें जो टॉपिक्स बताए जाएंगे ये आपके हंड्रेड परसेंट जो है एग्ज़ाम्स में आएंगे ही आएंगे, ये मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूँ। यदि अगर आप इन टॉपिक्स को पढ़कर एग्ज़ामिनेशन देने नहीं जाएंगे तो आपके एग्ज़ाम्स में कम मार्क्स आ सकते हैं। तो देखिए, मैं बिल्कुल भी नहीं चाहूँगा जो भी हमारे जितने भी सब्सक्राइबर हमारे जुड़े उनके किसी के भी कम मार्क्स आएँ। पिछले साल जब मैं वीडियो अपलोड करता था तो then क्या है, मैंने सही से मतलब उस समय हमारी तैयारी सही से नहीं थी, तो then मैं सही से बच्चों को नहीं बताया था पिछले। लेकिन इस बार जो है मैंने पूरा एनालिसिस करा है चीज़ों को, टॉपिक को, तो then उसी अकॉर्डिंग जो है हम आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो ध्यान से देखिएगा। और देखिए ये जो इसका जो लास्ट में जो मैं क्या कहते हैं एक पेपर है वो मैं प्रोवाइड करा दूंगा, जिसमें कि सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लिख रखे हैं। उससे पहले आपको क्या करना है, अपने बुक को खोल लेना है और जो जो मैं टॉपिक्स टिक लगाऊंगा उसको साथ साथ टिक लगाते जाना है, ठीक है। आज की वीडियो में तो सिर्फ मैं टॉपिक्स जो है उन्हीं को टिक लगाऊंगा। जैसे ही ये टॉपिक ये आपको वीडियो पहुंच जाएगा then उसके बाद जितने भी टॉपिक्स हैं अलग-अलग टॉपिक्स पे एक बार मैं फिर से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं एक बार फटाफट हमारा जो ब्लॉक है, तो ये रहा गाइज हमारा ये ब्लॉक खुल जाता है, ब्लॉक वन। अब ब्लॉक वन में आपका क्या है, बायोडाइवर्सिटी 131 है ना, B B Y C T one three one वाला है आपका यहाँ पे बुक। और यहाँ पे आपके जैसे कि पहला जो ब्लॉक है उसमें आपको चार यूनिट देखने को मिलने वाला है, ठीक है। पहला यूनिट वन जिसमें कि आपका virus general account and economic importance के बारे में बात करेंगे। दूसरा हमारा यूनिट जो है वो कौन सा है, वायरस रेप्लिकेशन, इसके बारे में भी वीडियो उपलब्ध है, आपको मिल जाएगा हमारे यूट्यूब चैनल पर। लेकिन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं इसके बारे में आज मैं बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे यूनिट थ्री भी एक बार देख लीजिए। तो गाइज यूनिट थ्री जो है यहाँ पे बैक्टीरिया है और उसके general account and economic importance पे बेस्ड है। और चौथा जो है यहाँ पे बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन पे है। आपका सबसे पहला वायरस का आ जाता है, यानी हम वायरस के general account and economic importance की बात कर रहे हैं। तो इसमें आपके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आपके एग्जाम्स में आने ही आने हैं, वो मतलब एक तरीके से ये जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए, ठीक है, तो यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ आपको फटाफट आप जाके हमारे यूट्यूब चैनल को, अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो जाके फटाफट सब्सक्राइब भी कर दीजिए साथ के साथ, ठीक है। इससे जो भी अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो देन हमारा भी जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो अलग नेक्स्ट लेवल पे जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना है। यहाँ पे देखिए जैसे कि पहला जो यहाँ पे टॉपिक मैं बता दूँ, यहाँ पे आपको करना है, आ, ये देखिए ये वाला जो सबसे पहले ये वाला टॉपिक है, ये आर वायरस लिविंग और नॉन लिविंग, ठीक है। तो ये वाला आपको लगा लेना है। पेज नंबर मैं बता देता हूँ, यहाँ पे पेज नंबर आपका है, पेज नंबर है कितना है, पेज नंबर पेज नंबर थर्टीन पे इसमें आपको ये कंट्रोवर्शियल कंट्रोवर्सी जो हमें देखने को मिलती है, वायरस नॉन लिविंग है या नॉन लिविंग है, तो ये वाला जो क्वेश्चन है इस पे बेस्ड बनता है क्वेश्चन। देन दूसरा हम बात कर ले जनरल अकाउंट में आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। वायरस के स्ट्रक्चर को आप एक बार देख लीजिएगा, बाकी वायरस के स्ट्रक्चर पे भी कोई क्वेश्चंस बनते नहीं है जल्दी, है ना, जो भी हेलिकल क्यूबिकल कॉम्प्लेक्स जो भी है। डीएनए वायरस, यहाँ पे आपको डीएनए वायरस जो है टी फेज जो है इसको टिक लगा लेना है। और यहाँ पे देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पे आपको डिफाइन करना आना चाहिए कि आप डीएनए वायरस के बारे में क्या जानते हैं। उसके बाद आरएनए वायरस, आरएनए वायरस नहीं, ये डिफाइन के बाद आपको उसका डिफरेंस मालूम होना चाहिए, यानी आपको डीएनए और आरएनए वायरस में डिफरेंस भी पूछ लिया जा सकता है। उसके बाद आपका क्या है, स्ट्रक्चर हो गया, स्ट्रक्चर भी पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पल भी पूछ लिए जाते हैं और उसके बाद आपके डायग्राम भी बनवा लिए जाते हैं। तो इन सभी को आपको याद रखना है। देन यहाँ पे इसके बाद आपका आ जाता है आरएनए वायरस। आरएनए वायरस में आपका टीएमबी है, यानी टबैको मोज़ेक वायरस है। ये जो मोज़ेक लाइक जो आपका जो वायरस जो है ना, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसका आपको पूरा पढ़ना है, इसके स्ट्रक्चर को पढ़ना है कि किस तरीके से इसमें कैप्सिड होता है, कितने कैप्सोमर्स होते हैं, इन सभी को अच्छे से आपको पढ़ना है। तो देन पहला चैप्टर में आपका इतना ही है। देन वायरस का जो रेप्लिकेशन वाले चैप्टर में है गाइज, वहाँ भी आपका कुछ ज़्यादा आ नहीं रहा है। यहाँ पे आपका जो लाइट लाइटिक साइकिल है और लाइजोजेनिक साइकिल है, उनमें से जो क्वेश्चंस हैं वो बनेंगे, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनेंगे। एक और है यहाँ पे हार्शे एंड चेज का जो एक्सपेरिमेंट है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे जैसे कि ये जो हार्से एंड चेज का एक्सपेरिमेंट है ये हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा एग्जामिनेशन में, तो देन गाइज इस टॉपिक को भी आप कवर कर लेंगे। यहाँ पे आपका जो एक टॉपिक है लाइटिक साइकिल, ये कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है, कई बार आपके असाइनमेंट्स में भी आए हैं। तो ये जो क्वेश्चन है मोस्ट मतलब ये जो टॉपिक है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। लाइटिक साइकिल के बाद यहाँ पे आपका आ जाता है लाइजोजेनिक साइकिल। लाइजोजेनिक साइकिल को भी आपको एक बार करना होगा, ठीक है। इसमें आपको करने के लिए देखिए इस पे ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, बाकी एक बार मुझे अगर फिर से डिस्कशन करना हो तो देन मैं दोबारा वीडियो बना दूंगा, ठीक है। ये रहा आपका लाइक लाइजोजेनिक साइकिल और लाइटिक साइकिल को आपको कर लेना है। यहाँ पे आपका यूनिट टू भी कंप्लीट हो जाता है। देन आ जाते हैं हम यूनिट थ्री में। यूनिट थ्री में आपका जो चैप्टर है वो क्या है, बैक्टीरिया एंड जनरल अकाउंट है, यानी बैक्टीरिया और उसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में, general account and economic importance. तो यहाँ पे देख लीजिए फटाफट आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को टिक लगा लीजिए गाइस। देखिए यहाँ पे जो टॉपिक है आपका सबसे पहला तो यहाँ पे है कि जो बैक्टीरियल सेल वॉल है, यहाँ पे यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ये कोई भी साइंटिस्ट का नेम वगैरह कुछ नहीं आएगा, पूछा कुछ भी नहीं जाएगा। यहाँ पे प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल को एक बार आप देख लीजिएगा, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से आपका जो टॉपिक है इसमें क्या पूछा जा सकता है। तो ये कुछ इस तरीके का सेल का डायग्राम आपको बनाना आना चाहिए। और इसके बाद आपका यहाँ पे आर्कियल सेल, यहाँ पे देखिए आर्कियल सेल और बैक्टीरियल सेल में डिफरेंस है, उसको भी एक बार यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देन गाइज यहाँ पे आप आ जाते हैं फटाफट cell wall and its adherents पे आ जाते हैं। ये जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप टिक लगा लीजिए इसमें, और इसके इंटरनल स्ट्रक्चर का जो जो भी है ये बनाने को आ जाता है, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस पर, तो ये हंड्रेड परसेंट आपका आएगा ही आएगा। सरफेस एडहेरेंट्स भी आप एक बार देख लीजिएगा। दूसरा यहाँ पे पिली और फ्लैगला में भी डिफरेंस देख लीजिएगा, है ना। ये रहा फ्लैगला और ये पिलीज जो है, ये छोटे छोटे जो पिलीज आप देख रहे हैं इस बैक्टीरिया के ऊपर छोटे छोटे पिलीज, तो इनको भी आप एक बार रिमाइंड कर लीजिएगा गाइस। तो ये इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस को भी एक बार टिक लगा लीजिएगा, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको आपको करना ही करना है, जो भी जहाँ भी बैक्टीरिया के वैक्सीन वगैरह बनाने के लिए, है ना।
वो आप याद रखिए
उसके बाद आ जाता है आपका यूनिट फोर, जिसमें कि हम बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन के बारे में बात कर रहे हैं। पे आपका जो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये हर बार एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। तो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन में आपसे क्या पूछा जा सकता है, तो यहाँ पे आपका जो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन का जो पार्ट है, कौन-कौन सा पार्ट है, कंजुगेशन है, ट्रा, ट्रांसडक्शन है और ट्रांसफॉर्मेशन है। ये तीन जो है ये पूछे ही जाते हैं आपके, ठीक है। तो इन तीनों का डिफरेंस, इनके एग्जाम्पल्स, इनको डिफाइन करना और भी जो भी हो सके आपको बिल्कुल अच्छे से इसे क्लियर कर लेना है।
देन यहाँ पे आप जो भी है इसको बिल्कुल अच्छे से कर लीजिएगा। और ये जो डायग्राम जो देख रहे हैं आप यहाँ पे, इस डायग्राम को भी आपको क्लियर कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए प्लाज्मिड का ट्रांसफ़र कैसे होता है, ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होता है, डोनर रेसिपेंट किस तरीके से वर्क करते हैं, बैक्टीरियोफेज में आ, क्या होता है इनका रोल, तो इसको बिल्कुल आप कर लीजिएगा, ये बिल्कुल आएगा आपका, ठीक है, ये हंड्रेड परसेंट है। देन जो ये तो हमारा ब्लॉक वन का हुआ एंड देन नेक्स्ट ब्लॉक का हम आपको बताते हैं।
तो देन गाइज अब हम आ जाते हैं सेकंड ब्लॉक पर, और सेकंड ब्लॉक में जो है आप सभी के जो टॉपिक्स हैं वो मैं आपको फटाफट दिखा देता हूँ। तो सेकंड ब्लॉक में आपके कितने यूनिट्स हो गए यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको चार यूनिट मिलने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे यूनिट फाइव है, यूनिट सिक्स है, यूनिट सेवन है एंड यूनिट एट है। इसमें आपका एल्गी इंट्रोडक्शन है। दूसरा आपका यहाँ पे सिक्स्थ यूनिट देखते हैं तो algae organisation, reproduction and classification है। देन यूनिट सेवन की बात करें तो मॉर्फोलॉजी एंड लाइफ साइकिल है, और आठवां जो है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है। तो इसमें भी फटाफट हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लगा लेते हैं टिक। तो देन गाइस सबसे पहला जो यहाँ पे टॉपिक है एल्गी इंट्रोडक्शन का, तो यहाँ पे आपको लगाना होगा cell structure, prokaryotic, eukaryotic forms, ठीक है। तो इनमें आपको जो भी यहाँ पे टॉपिक्स हैं इनको आपको एक बार देख लेना है। जैसे कि यहाँ पे प्लास्टिड है, प्लास्टिड एक बार देख लीजिएगा। देन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स के बारे में एक बार देख लीजिएगा। स्टोरेज प्रोडक्ट जो है आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा आप। देन उसके बाद आपका नेक्स्ट टॉपिक है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो डायग्राम है गाइस, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लोरोप्लास्ट हैं, इनको आपको आना चाहिए बनाना और बिल्कुल अच्छे से इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा important topic. Guys next topic हमारा इस चैप्टर में है इकोलॉजी एंड डिस्ट्रीब्यूशन। तो इकोलॉजी एंड डिस्ट्रीब्यूशन में आपको देख लेना है, इसमें क्या है कि जो इसके हैबिटेट हैं यानी एक्वेटिक है और फ्रेश वाटर जो भी हैबिटेट है उन सभी को एक बार अच्छे से आप स्टडी कर लीजिएगा। मरीन हैबिटेट एंड देन इसके बाद ब्राइन एंड सॉल्ट लेक्स है ना, और कुछ स्पेशल हैबिटेट भी है, तो इनमें से भी क्वेश्चंस आपके बन जाते हैं। देन गाइज नेक्स्ट इसी चैप्टर में से आपको क्या है इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ एल्गी के बारे में पता हो जा होना चाहिए। जैसे कि इसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन है, डायएटोमाइट है, effect of algae on soil fertility है और वेस्ट वाटर सीवेज ट्रीटमेंट। इसमें आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो एल्गल ब्लूम है, ठीक है, तो इसको आप कवर कर। तो देन गाइज हम आ जाते हैं नेक्स्ट यूनिट यानी यूनिट सिक्स है हमारा। यूनिट सिक्स में हमारा algae organisation, reproduction and classification है। तो यहाँ पे आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है रेंज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, सबसे पहला आप टॉपिक टिक लगा लीजिए, जिसमें कि आपका यू प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक फॉर्म जो है एल्गल सेल का फॉर्म है। इसमें जो डायग्राम जो है आपका यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ये डायग्राम जो है बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये एग्जामिनेशन में आपके आते हैं। देन इसके बाद यहाँ पे मैं आप एक बार ये रिप्रोडक्शन इन एल्गी भी एक बार देख लीजिएगा, ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है।
देन गाइज आ जाते हैं हम यूनिट सेवन में। यूनिट सेवन में जो आपका है एल्गी मॉर्फोलॉजी है, algae morphology and life cycle, इसमें से जो आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो गाइज़ यहाँ पे सभी के जो मॉर्फोलॉजी है और लाइफ साइकिल है इसमें आपको देखना पड़ेगा। जो लाइफ साइकिल है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपका आ, सभी का है, जैसे कि नॉस्टॉक हो गया, यहाँ पे नीचे में आपका है कैल्मिडोमोनास, इसका भी आपका क्या है लाइफ साइकिल आता है। ओइडोगोनियम ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसको आप लगा लीजिएगा। फ्यूकस भी आप टिक लगा लीजिएगा, ये भी इम्पॉर्टेंट है। पॉलिसीफोनिया भी आप लगा लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। गाइस हम आ जाते हैं यूनिट एट पर। यूनिट एट में आपका जो एल्गी का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, ये भी आप इसमें भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को देख लीजिए। बायो फर्टिलाइजेशन है, सॉरी देखिए गाइस ये बायो फर्टिलाइज़र है जो कि आपका एल्गी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में से है। इसमें से आप सीवीड कर लीजिएगा और ब्लू ग्रीन एल्गी भी कर लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। गाइस ब्लॉक टू में बस इतना ही है। देन इसके बाद हम ब्लॉक थ्री पे आ जाते हैं।
तो देन गाइज हम आ जाते हैं ब्लॉक थ्री में। ब्लॉक थ्री में आपका फंजाई है। फंजाई में सबसे पहला यूनिट जो है यानी यूनिट नाइन, यूनिट नाइन में आपका फंजाई इंट्रोडक्शन है। यूनिट टेन की बात करें तो यूनिट ट्रू फंजाई है। यूनिट इलेवन की बात करें तो फंजाई यानी लाइकेन माइकोरिजा है। तो ये आपके तीन यूनिट्स है। तो बात कर लेते हैं इन तीनों यूनिट में आपके कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बहुत ही कम इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको इसमें मिलने वाले। तो सबसे पहला यूनिट नाइन आपका फंजाई इंट्रोडक्शन है। सम प्लांट डिजीज़ जो कि आपके स्लाइम माउल्ड द्वारा होते हैं, फंजाई द्वारा होते हैं, स्ट्रामेनोफिलस द्वारा। तो ये बहुत ही आपका एक ही टॉपिक है जो आपको यहाँ पे पढ़ना होगा। देन इसके बाद आप ये भी पढ़ सकते हैं चाहे तो ecology and significance of fungi like organism का, बट यहाँ पे हम बता दें आपका ये जो है डिजीज़ वाला यही आपका मेन टॉपिक होने वाला है। गाइस आ जाते हैं हम यूनिट टेन में। यूनिट टेन में आपका फंजाई ट्रू फंजाई है, इसमें हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देख लेते हैं फटाफट। तो देन गाइज ये वाला जो टॉपिक है आप लगा लीजिए, यानी role of crozier and clamp connection of dikaryotization, यानी ये बहुत ही ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके आने के चांसेस जो हैं काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, जैसे कि क्रोजियर इन एस्कोमाइकोटा हो गया and clamp connection in Basidiomycota हो गया। ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गए इसमें। गाइज इसमें role of crozier in dikaryatization in Ascomycota दिखाया गया है, इसको एक बार आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। दूसरा आपका इसमें क्लैम्प कनेक्शन है, फॉर्मेशन ए फॉर्मेशन इन बेसिडियोमाइकोटा में है, ये भी आप एक बार प्रिपेयर कर लीजिएगा। देन गाइज ये जो आपका टॉपिक है लाइफ साइकिल, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें आप राइजोपस देख लीजिएगा। दूसरा आपका पेनिसिलियम भी है, ये भी आप देख लीजिए।
इसमें।
रिकस है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये जो आपका कॉमन मशरूम होता है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक बार आप देख लीजिएगा इसको।
गाइस ट्रू फंजाई में एक बार जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स भी एक बार देख लीजिएगा, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका जो ये हाइफा है, इस हाइफा में जो आपका ये जो सेल है, वेसिकल्स हैं, इसका जो अरेंजमेंट है ये गाइज आता है आपका ये डायग्राम बनाने को, तो इसे आप एक बार प्रिपेयर कर लीजिएगा। देन गाइज आ जाते हैं हम यूनिट 11 में। यूनिट 11 में आपका फंजाई लाइकेन एंड माइकोरिजा है, तो इसमें हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लगा लेते हैं फटाफट। गाइस इसमें सिग्निफिकेंस ऑफ लाइकेन है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें आपका यूजेस ऑफ लाइकेन करके भी पूछा जा सकता है, तो चाहे सिग्निफिकेंस ऑफ लाइकेन बोला जाए या यूजेस ऑफ लाइकेन, आपका उत्तर एक ही जैसा होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको प्रिपेयर कर लीजिएगा। देन गाइज माइकोरिजा जो है आपका, इसमें आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है एक्टोमाइकोरिजा और दूसरा है आपका एंडोमाइकोरिजा। एंडोमाइकोरिजा को भी आप टिक लगा लीजिएगा। तो देन आपको इतना ही इसमें टॉपिक मिलने वाला है, और साथ ही जो भी डिफरेंट टाइप ऑफ लाइकेन है उसको भी एक बार आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो देन गाइज ये थ्री टाइप के आपके लाइकेन है, इनको भी आप एक बार देख लीजिएगा, बहुत छोटा छोटा पॉइंट है, एक बार आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। देन यूनिट थ्री में आपका, देन ब्लॉक थ्री में आपका इतना ही है फंजाई में आपका। देन हम चल जाते, देन हम चलते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक पर, नेक्स्ट ब्लॉक पर। हाँ, तो गाइस देन देख लेते हैं हम ब्लॉक फोर। ब्लॉक फोर में आपका जो है टॉपिक यहाँ पे ब्रायोफाइट्स है। ब्रायोफाइट्स में आपका यूनिट 12 है। यूनिट 12 में आपका इंट्रोडक्शन टू आर्कियोगोनेट्स है। एंड यूनिट 13 की बात करें तो इसमें ब्रायोफाइट्स एंड इंट्रोडक्शन है। एंड यूनिट 14 की बात करें तो यूनिट 14 में आपका ब्रायोफाइट्स स्टडी टाइप्स है। एंड यूनिट 15 की बात करें तो ब्रायोफाइट्स का इकोलॉजी एंड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में बताया गया है। तो देन यहाँ पे इन चारों यूनिट का हम फटाफट एक बार इंपॉर्टेंट टॉपिक देख लेते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका यूनिफाइंग फीचर ऑफ आर्कियोगोनेट्स, तो इसको आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देन नेक्स्ट हम देखते हैं। तो देन गाइज ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसमें आर्कियोगोनेट्स में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ठीक है। तो इसको आप कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार ये क्वेश्चंस आया है इसमें से, तो एक बार आप इसको प्रिपेयर कर लीजिएगा। आते हैं हम यूनिट 13 पे। यूनिट 13 में ब्रायोफाइट्स एंड इंट्रोडक्शन है, तो यानी इंट्रोडक्शन की बात करें तो इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देन गाइज ये जो एडेप्टेशन टू लैंड हैबिट है ये आपका बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। गाइज आप ये टेबल देख रहे होंगे, इसमें आपका salient characteristic of the three classes of division Bryophyta है, तो इसको आप प्रिपेयर कर लीजिएगा इन तीनों क्लास को, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सभी। नेक्स्ट यूनिट हमारा 14 है, इसमें आपका ब्रायोफाइट्स टाइप स्टडीज़ है, तो इसमें हम फटाफट देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देन गाइज मर्चेंटिया जो है इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन इसमें मैं बता दूं इसमें कुछ टॉपिक्स है उसी को आपको पढ़ना है। जैसे कि यहाँ पे मैं बताऊं गाइज इसकी एनाटमी आपको सही से कर लेनी है, ठीक है। गाइज ये जो गैमा कप वाला है डायग्राम, इसको आपको एक बार बनाना आना चाहिए, ठीक है। इसके बारे में पूछा जा सकता है कि गैमा कप होता क्या है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट।
देन गाइज ये फिगर 14.11 आप देख लीजिएगा, इसमें आपका मर्चेंटिया का एल एस, अ, क्या कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन मैच्योर स्पोरोफाइट का फिगर है, इसको आप एक बार बनाना देख लीजिएगा, ये आपका पूछ लिया जाता है एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट यूनिट पे हम, हम चलते हैं। के बाद गाइज हम आ जाते हैं यूनिट 15 में। यूनिट 15 में आपका ब्रायोफाइट्स का इकोलॉजी एंड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में है, तो इसमें भी हम इंपॉर्टेंट टॉपिक देख लेते हैं। इसमें जो गाइज इकोलॉजिकल रोल है, इसमें पायनियर ऑफ वेजिटेशन आपका आता है, तो ये वाला आप इंपॉर्टेंट टॉपिक टिक लगा लीजिए। साथ ही इसमें प्रिवेंशन ऑफ सॉइल इरोजन है, ये भी आपका पूछा जाता है कि ब्रायोफाइट्स किस तरीके से सॉइल, अ, इरोजन का प्रिवेंशन करती हैं, तो एक बार आप इसको भी प्रिपेयर कर लीजिएगा। देन गाइज इस यूनिट में आपका इतना ही है। चलिए नेक्स्ट यूनिट पे अब हम चलते हैं। गाइज हम आ जाते हैं ब्लॉक 5 पे। ब्लॉक 5 में आपका टेरिडोफाइट्स है। टेरिडोफाइट्स में आपके 3 यूनिट है, यानी unit 16, unit 17 and unit 18। Guys unit 16 में आपका टेरिडोफाइट्स एंड इंट्रोडक्शन है, यूनिट 17 में आपका टेरिडोफाइट्स का टाइप स्टडीज़ है एंड यूनिट 18 में टेरिडोफाइट्स का इंपॉर्टेंस एंड इवोल्यूशन है। तो ये 3 यूनिट में से कौन-कौन से टॉपिक्स आएंगे फटाफट हम देख लेते हैं। यूनिट 16 है टेरिडोफाइट्स एंड इंट्रोडक्शन, तो फटाफट तो देन गाइज इसमें हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। तो गाइज इसमें जनरल कैरेक्टरिस्टिक है, लाइफ साइकिल ऑफ टेरिडोफाइट्स, ये आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, तो इस टॉपिक को आप पढ़ लीजिएगा। ये डायग्राम भी देख लीजिएगा, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें से भी आपका काम हो सकता है। इस कंपैरिजन आपका पूछा जा सकता है ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा में, तो इसको भी एक बार आप पढ़ लीजिएगा, प्रिपेयर कर लीजिएगा। Guys formation of fossils and their types, तो इसमें से भी आपका पूछा जा सकता है। इसमें हम बता दें जो टॉपिक है आपका पैट्रिफिकेशन जो है, ये जो टॉपिक है ये आपका आता है, ठीक है, टाइप्स ऑफ फॉसिल में पैट्रिफिकेशन। इसमें आपका कास्ट और इनक्रस्टेशन भी आपका पूछा जा सकता है।
गाइस पूछ सकते
देन गाइज ये अर्ली लैंड प्लांट्स है जिसमें कि राइनिया और आपका हो सकता है, ये मैं भी पूछ लिया जाए, और कुकसोनिया भी पूछ लिया जा सकता है, ठीक है। तो ये टॉपिक आप प्रिपेयर कर आ जाते हैं यूनिट 17 पर। यूनिट 17 में आपका टेरिडोफाइट्स का टाइप स्टडीज़ है, तो इसमें भी हम फटाफट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को टिक लगा लेते हैं। सबसे पहला आपका सेलेगिनेला है। सेलेगिनेला में आपको सिर्फ इसका एनाटॉमी पढ़ना है, एनाटॉमी इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एनाटॉमी से आपका पूछा जा सकता है, उसके लीफ के स्ट्रक्चर के बारे में पूछा जा सकता है, जैसे कि ये, अ, transversal section of a leaf है, ये आपका पूछा जा सकता है डायग्राम में, तो इसको प्रिपेयर आप कर लीजिएगा। गाइस एक टॉपिक और है ग्लोसोपोडियम, ग्लोसोपोडियम के बारे में पूछा जा सकता है, इसको भी आप एक बार प्रिपेयर कर लीजिएगा, सेलेगिनेला का ही पार्ट है। एक और क्लासिफिकेशन है इक्विसेटम। इक्विसेटम में आप इसका डायग्राम जो है एक बार आप देख लीजिएगा, डायग्राम इसका इंपॉर्टेंट है, तो डायग्राम आपका पूछा जा सकता है। गाइस पैट्रिस है, पैट्रिस में भी आपका डायग्राम है, तो डायग्राम इसका एक बार देख लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा।
इसमें यूनिट 18 है। यूनिट 18 में आपका टेरिडोफाइट्स यानी इसमें इंपॉर्टेंस एंड इवोल्यूशन के बारे में पूछा जाता है। तो इसमें आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है कॉन्सेप्ट। टीलोम कॉन्सेप्ट जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका इनिशियन थ्योरी में भी पूछा जाए, लेकिन इसमें जो आपका टीलोम थ्योरी है ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके आने के चांसेस आपके सबसे ज़्यादा रहते हैं, तो इसको एक बार आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। जिसमें हेट्रोस्पोरी है एंड सी हैबिटेट हैबिट है, तो इसमें आपको क्या करना है कि इसका जो डेफिनेशन है और सिग्निफिकेंस है, इन दोनों को आपको प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। गाइस आपका लास्ट ब्लॉक सिक्स है जिसमें कि आपका जिम्नोस्पर्म्स है और जिन जिम्नोस्पर्म में आपका यूनिट 19, यूनिट 20 और यूनिट 21 है। इसमें भी आपके ज़्यादा टॉपिक है नहीं। यूनिट 22 भी है जिसमें कि हम इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करेंगे। तो देखिए यूनिट 19 आपका जनरल करेक्टरिस्टिक है, यूनिट 20 में जिम्नोस्पर्म का साइकस है, उसके बाद पाइनस है, उसके बाद इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है। तो फटाफट हम इन सभी यूनिट के इंपॉर्टेंट टॉपिक को टिक लगा लेते हैं। यूनिट 19 में आपका जनरल करेक्टरिस्टिक है, तो इसमें हम फटाफट देख लेते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है। इसमें आपको जनरल करेक्टरिस्टिक देख लेना है, डिस्ट्रीब्यूशन देखने की जरूरत नहीं है, जनरल करेक्टरिस्टिक आपका पूछा जा सकता है। देन गाइज रिप्रोडक्शन में इसमें एक आपका टॉपिक है जिसमें कि ओव्यूल एंड फीमेल गैमेटोफाइट है, तो इसको भी आपको प्रिपेयर कर लेना है। इससे भी क्वेश्चन पिछले साल जो है बना। एम्ब्रायोजेनी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पॉली एम्ब्रायोजेनी ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देन गाइज हमारा नेक्स्ट यूनिट 20 है जिसमें कि हम जिम्नोस्पर्म में साइकस के बारे में पता करेंगे कि इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है। गाइज देन एनाटमी है इसमें, तो इसमें आपका नॉर्मल रूट नहीं पूछा जाएगा। एरेलॉइड रूट जो है इसको आप लगा लीजिए टिक, ये आपका इंपॉर्टेंट है। देन गाइज इसमें जो यूनिट है, देन गाइज इसमें जो टॉपिक है पॉलिनेशन, फर्टिलाइजेशन एंड एम्ब्रायोजेनी, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके भी आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, तो इसको भी आप लगा लीजिए। 21 है जिसमें कि जिम्नोस्पर्म पाइनस है, तो इसमें फटाफट हम इंपॉर्टेंट टॉपिक लगा लेते हैं। इस स्टेम को भी आप टिक लगा ही लीजिएगा जिसमें कि transverse section of young stem Pinus का डायग्राम है, इसका आने का चांसेस ज़्यादा रहता है, तो इसको भी आप टिक लगा लीजिए। इसको एक बार आप ड्रॉ करके देखिएगा, ठीक है। ये इस यूनिट का लास्ट टॉपिक है आपका लाइफ साइकिल, तो इसको भी आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। किस तरीके से आपका जिम्नोस्पर्म पाइनस में लाइफ साइकिल होता है, तो इसको एक बार आप देख लीजिएगा, ठीक है। अगला यूनिट आपका 22 है जो कि लास्ट यूनिट है पूरे बुक का, जिम्नोस्पर्म इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में। तो इसमें भी हम फटाफट इंपॉर्टेंट टॉपिक लगा लेते हैं। तो इसमें आपका थोड़ा बहुत टिम्बर के बारे में पूछा जा सकता है, तो इसमें आप टिम्बर, सिर्फ इसमें टिम्बर एंड इट्स प्रोडक्ट को एक बार प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है, जो आपके जिम्नोस्पर्म प्लांट से बनाए जाते हैं, टिम्बर लिए जाते हैं। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है इसमें food medicinal and aesthetic values, तो ये भी आपका इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और ये लास्ट टॉपिक है, तो इसको भी आप एक बार प्रिपेयर कर लीजिएगा। देन आपका यहाँ पे जो पूरी किताब का जो निष्कर्ष था, निचोड़ था, वो आपको यहीं तक, अ, समाप्त हो जाता है यहाँ तक आके।
तो then guys I hope so आप सभी को आज की जो क्लास है, आज की जो लेक्चर है, जिसमें कि मैंने सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बता दिया जिसके हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी है एग्जाम्स में आने के, तो उनको आप फटाफट जाके प्रिपेयर कर लीजिएगा। बाकी जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सॉल्विंग्स है उनको मैं जल्द आप सभी के लिए प्रोवाइड करने वाला हूं। तो जो अभी मैंने इंपॉर्टेंट आपको ये जितने भी पॉइंट्स लगा दिए हैं इनको आप जाके पहले प्रिपेयर करेंगे। हाँ, थोड़ा सा ज़्यादा है बट आपका जो पहले जो था जिसमें कि पूरा का पूरा बुक था, जिसमें कि आपको समझ में नहीं आ रहा था कि आपको क्या प्रिपेयर करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो उसमें से मैंने जो है प्योरीफाई कर दिया है और जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स थे उनको मैंने बता दिया है, तो इसको प्रिपेयर कर लीजिएगा। देन इतना कर लेंगे गाइस तो आपका जो मार्क्स है वो काफ़ी अच्छा आ सकता है और साथ ही साथ जो आपके पास होने के जो चांसेस हैं एग्जामिनेशन में वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि IGNOU के एग्ज़ाम में पास होना थोड़ा सा मुश्किल टास्क होता है, बट इतना करने के बाद आप अच्छे नंबर के साथ पास हो जाएंगे। तो देन गाइज मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा एंड बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा। बाकी अगर इसका जो एक पीडीएफ है जिसमें कि मैंने सभी टॉपिक्स को बता रखा है, तो उसके लिए आपको हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ना होगा। टेलीग्राम पे आइए और इस पीडीएफ को ले जाइए, ठीक है। तो देन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।